दोस्तो ये तो आप जानते ही हैं कि जंगल में एक सिकारी जानवर हमारी हालत पतली कर सकता है लेकिन क्या पाल तू गदा भी ऐसा कर सकता है क्योंकि हमें नहीं लगता कि गदे को आपने सामान डोने के अलावा कभी किसी पर हमला करते हुए साहिधी देखा हो तो आएए आज हम आपको हैरान परिशान करते हैं क्योंकि गदा भी सेर बन सकता है दोस्तो जैसा कि आप ये तो बहुत अच्छे से जानते होंगे कि सेर मगर मच शाप वो जानवर हैं जिन से हमें डरना चाहिए और कभी भी इनके सामने अपनी मरदान की नहीं दिकानी चाहिए लेकिन अधे वो जानवर हैं जो इनसानों के इस धर्ती पर आने तक से हमारी हर काम में मदद कर रही हैं और प्राचीन काल में भी आप इन गदों की पैंटिंग इनसानों की मदद करते हुई देखेंगे और सबसे पहले इन गदों का इस्तमाल करना एजिप्ट के लोगों ने जा क्योंकि इनका नाम ही गदा था और यहीं सोचा कि ये गदे कभी किसी पर हमला नहीं कर सकते लेकिन इने इस बात का अंदाजा नहीं था कि अगर इन गदों की सटक जाए तो ये कितने खतरनाक हो सकते हैं क्योंकि सटक जाने पर ये किसी भी जानवर की सीधा गर्दन को म नहीं मरते होंगे उससे कहीं जादा लोगों को तो हर साल गदे मार देते हैं और ये बिल्कुल सच है तो अगर आपको कहीं गदा जाते हुए देखे तो बस इन जानवरों को गदा समझने की गल्ती बिल्कुल मत करना क्योंकि हो सकता है कि उस गदे ने कभी न कभी अपनी मताने की दिखाई हो अब दोस्तों इस वीडियो को देखिए क्योंकि आप ये तो जानते हैं कि हाइना हर जानवर से मार खाते हैं क्योंकि ये हर जानवर के उगली करने से बाद जू नहीं आते और यहां आप देखी सकते हैं कि हाइना अपने आपको इस गदे की पकड़ से छोड़ा नहीं पा रहा और इसी तरह इस वीडियो में भी हमें कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है जिसमें गदा इस हाइना को मुह से इतनी कस्के दबाता है कि अगर ये बच गया तो दोबारा यहां नहीं आएगा लेकिन ये ऐसा करते क्यों है तो दोस्तो इसका जवाब है इन गदों के मालिक इन्हें इस काम के लिए ट्रेन करते हैं क्योंकि सदियों से एक पिरता है कि इन गदों को जो भी काम इनसान सिखा देते हैं ये बस उतना ही काम करते हैं जैसे जंगली जानवरों से भेड और दूसरे पालतू जानवरों को बचाना लेकिन कई वार गदे इन पालतू जानवरों पर भी हमला कर देते हैं और इसका जवाब ये है कि भाई गदे तो गदे ही रहेंगे जैसा की इस वीडियो को देखिए जिसमें ये गदा वकरी के इस बच्चे पर हमला कर देता है और सबसे अजीब बात तो ये है कि ये गदे ऐसा गुस्से में नहीं करते बलकि ये गदे कभी कभी बहुत जादा प्रोटेक्टिव हो जाते हैं और इन भेड वकरीयों को बचाने के चक्तर में ऐसा करते हैं लेकिन इन्हें ये नहीं पता होता कि ऐसा करने से उस वकरी की जान भी जा सकती है क्योंकि ये गदे जो होते हैं